हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? आज हम बनाएँगे गर्मा गर्म मूंग दाल की खास्ता कचौरी। परफेक्ट मेजरमेंट, परफेक्ट तरीका, हर एक टिप्स मैं आपको बताऊँगी जिससे पहली ही बार में आपकी भी कचौरी बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार होगी। घर पर ही हम बना सकते हैं टेस्टी और खास्ता कचौरी। वीडियो को फ्रेंड्स पूरा वॉच करें। यहाँ पर मैंने लिया है मूंग दाल। मूंग दाल को मैंने एक घंटा पहले भिगा के रखा था। इसका पानी को हम छान लेंगे और मिक्सी जार में दरदरा इसका पेस्ट बनाएँगे। बिल्कुल एक से दो बार मिक्सी को घुमाना है। तो ये देखिए, यहाँ पर बिल्कुल दरदरा मैंने मूंग दाल को पेस्ट कर लिया है। इसको हम साइड में रख देंगे और यहाँ पर एक मसाला बनाएँगे। इसके लिए तीन चम्मच मैं यहाँ पर ले रही हूँ साबुत धनिया, एक चम्मच जीरा, आधा चम्मच काली मिर्च, एक चम्मच सौंफ, चार से पाँच साबुत लाल मिर्च। अब हम इसको दरदरा पेस्ट बनाएँगे। तो दरदरा पेस्ट नहीं, सॉरी, पाउडर बनाएँगे। तो ये देखिए हमने पाउडर बना लिया है और ये है कढ़ाई। कढ़ाई में हम डालेंगे तेल। दो से तीन चम्मच तेल डालेंगे। तेल गर्म होते ही हम इसमें ये जो दरदरा पिसा हुआ पाउडर है हम इसको डाल देंगे। तो मसाला हमने इसमें डाल दिया है। इसे हमें थोड़ी देर इसको भूनना है। अब हम इसमें डालेंगे आधा कप बेसन। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी बना के स्टोर करना चाहते हैं तो यहाँ पर बेसन को और थोड़ा सा ज़्यादा ले ले सकते हैं। आधा कप बेसन को हम डालने के बाद में इसको थोड़ी देर भूनेंगे ताकि इसका जो कच्चा स्मेल है वो चला जाए। ये है चाट मसाला। मैं इसमें चाट मसाला डाल रही हूँ फ्रेंड्स। यहाँ पे धनिया पाउडर, जीरा पाउडर बिल्कुल भी ना डालें क्योंकि हमने साबुत धनिया जीरा सबको पाउडर बना के इसमें ऐड कर दिया है। अब हम डालेंगे इसमें पिसा हुआ दाल, मूंग दाल। मूंग दाल को डालेंगे और इसको भी हम भूनेंगे। मूंग दाल का जो कच्चा स्मेल है वो जाने तक हमें इसे भूनना है। तो देखिए मसाले के साथ में हम यहाँ पर मूंग दाल को भून लेंगे। तो इसमें अब हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। ये है नमक। मैं यहाँ पर नॉर्मल नमक यूज़ कर रही हूँ, साथ में मैं यहाँ पर काला नमक भी डाल रही हूँ। थोड़ी सी काला नमक डालने से इसका जो फ्लेवर है बहुत अच्छा आएगा, टेस्ट भी अच्छा आएगा। तो ये है काला नमक, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए काफ़ी गुठली जैसे दिख रही है। थोड़ी देर हम इसको पकाएंगे और कैसे ठीक करना वही बताऊंगी। तो मैंने यहाँ पर डाल दिया है लाल मिर्च का पाउडर, रेड चिली पाउडर आधा चम्मच। तीखा ज़्यादा कम कैसे खाना चाहते हैं उसी हिसाब से आप डालें। ये है नींबू, आधा नींबू का रस यहाँ पर डालेंगे। अगर आपके पास आमचूर पाउडर है तो आप वो भी डाल सकते हैं, बहुत अच्छा लगेगा। फ़िलहाल मेरे पास आमचूर पाउडर नहीं है तो मैंने इसमें आधा नींबू का रस को यूज किया है। तो एक चम्मच लेंगे, इस तरीके से हम इसको मैश करते रहेंगे। तो यहाँ पे जितना भी लम्स बना है वो सारे ठीक हो जाएगा। ये है चीनी।
चीनी देखिए एक चौथाई चम्मच है, इसे हम डालेंगे। इससे हमारा जो कचौरी है उसका स्टफिंग में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। समोसा या फिर कचौरी बोले, थोड़ा सा चीनी ज़रूर ऐड करें स्टफिंग में। ये है हींग। हींग हम डालेंगे, थोड़ी सी हींग डालेंगे, बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा और डाइजेस्ट भी होगा। तो बस यहाँ पर हमारा मसाला जो है बिल्कुल रेडी हो चुका है। इसका हम बॉल्स बनाएँगे, तो थोड़ा ठंडा होने के लिए रखते हैं। अब हम बनाएँगे डो। डो बना लेंगे, इसलिए मैंने लिया है यहाँ पर एक कप मैदा। इसमें मैंने डाला है नमक, आधी चम्मच नमक डाला है और दो तीन चम्मच तेल, थोड़ी सी अजवाइन, आधा चम्मच जितना अजवाइन डालेंगे। फ्रेंड्स यहाँ पर आप चाहे तो घी डाल सकते हैं। अगर आप घी से यहाँ पर मोयन लगाते हैं तो कचौरी और भी ज़्यादा खास्ता बनता है और यहाँ पर थोड़ी सी ज़्यादा भी आप घी या तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। तब तक मिलाएंगे जब तक यहाँ पर गुठली बने और उसको हम तोड़ेंगे तो इस तरीके से टूटे। अब हम थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और डो रेडी करेंगे। हमें यहाँ पर बहुत ज़्यादा टाइट डो नहीं करना है और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है। इस तरीके से करेंगे ताकि उसके अंदर हम स्टफिंग को डालें और वो तेल में जाने के बाद टूट के बाहर ना आए। तो इस बात का ध्यान रखते हुए हम इस आटा को मिलाएंगे। ये देखिए किस तरीके से मैंने आटा का डो बना लिया है, बिल्कुल ऐसे ही बनाना है। थोड़ी देर के लिए ढक के रखेंगे, तब तक हम ये जो मसाला है ये बिल्कुल ठंडा, हल्का ठंडा हो चुका है। इसका हम थोड़ा थोड़ा छोटा छोटा करके बॉल्स बनाएंगे। इस तरीके से बनाएंगे तो हमें स्टफ़ करने में बहुत आसान रहेगा। अब हम आटा का डो को देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स 10 मिनट के बाद मैंने आटा को डो को निकाल लिया है और इसको हम देख लेते हैं। थोड़ा सा और मिला लेंगे हाथों से। उसके बाद छोटे छोटे लोई लेंगे। बिल्कुल भी बेलने की ज़रूरत नहीं है, बिना बेले ही एकदम आसान तरीके से मैं आपको ये बता रही हूँ। इस बिल्कुल टिप्स भी है ये कि आप इस तरीके से बनाएंगे तो जल्दी बन जाएगा और बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। तो देखिए मैंने कटोरी जैसा बना लिया है, एक पूरी का जितना मैंने लोई लिया है। उसके बाद इसको गोल गोल बना के कटोरी जैसा बना, उसमें स्टफिंग रखा और फिर इस तरीके से हम इसको फोल्ड करके मुंह को बंद कर देंगे। तो ऊपर जो एक्स्ट्रा आता है उसको आप निकाल भी सकते हैं या फिर इस तरीके से फोल्ड कर दें। तो ये जो इस, मैंने आटा का जो लोई है जो मैंने इसमें स्टफिंग डाला है फ्रेंड्स, ये तेल में जाने के बाद बिल्कुल भी नहीं टूटेगा, एकदम खास तक कचौरी बनकर आपका तैयार होके आएगा। तो इस तरीके से आप थोड़ा सा हाथों से प्रेस करें और बिल्कुल एक पेड़ा जैसा बना लें, बेलने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर मैं एक और बना के आपको दिखाती हूँ। सेम तरीके से हम एक कटोरी बनाएंगे, उसके अंदर एक बॉल डाल देंगे स्टफिंग का। उसके बाद इस तरीके से पकड़ के धीरे धीरे से हम इसका मुंह को बंद करेंगे। तो यहाँ पर जो एक्स्ट्रा आटा है इसको मैं निकाल के भी दिखाती हूँ। ये देखिए, आप चाहे तो इस तरीके से आटा को निकाल सकते हैं।
या फिर आप इसी तरीके से छोड़ दें। तेल में जाने के बाद ये बहुत ही अच्छे से डिज़ाइन बनकर आ जाएगा। तो इस तरीके से हम एक पेड़ा का शेप दे देंगे फ्रेंड्स, हाथों से इस तरीके से प्रेस करेंगे तो बेलने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो ये देखिए इस तरीके से हम सारे कचौरियों को पहले बना लेंगे। तो ये देखिए प्लेट में मैंने बना के रख लिया है। अब तेल को गर्म करेंगे। तेल जो है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एकदम हल्का गर्म होना चाहिए। जैसे ही हम तेल को रखेंगे थोड़ा सा गर्म होगा, एक एक करके कचौरी डालेंगे। आप देख सकते हैं कितना गर्म है तेल, बिल्कुल हल्का गर्म, क्योंकि अगर आप ज़्यादा गर्म तेल में कचौरियों को डालेंगे तो इसमें बबल्स आना शुरू हो जाएगा। लेकिन जो कचौरी मैं आपको बना के दिखाऊंगी इसमें एक भी बबल्स नहीं दिखेगा फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा से ये फ्राई होगा। तो देखिए अपने आप ही ऊपर की तरफ तैरने लगेगा। आप इसको यहाँ पर टच ना करें, कुछ भी ना करें, ऐसे मीडियम फ्लेम में छोड़ दीजिए, अपने आप ये ऊपर की तरफ आ जाएगा। जब हम कचौरी को डालेंगे फ्लेम रहेगा गैस का बिल्कुल लो, बाद में हम मीडियम पे रखेंगे और ज़रूरत पड़ने पर थोड़ा सा कम ज़्यादा हम करते रहेंगे। तो देखिए यहाँ पर अभी ऊपर की तरफ आ चुका है, ऊपर से हमने तेल डाला है और फिर इसको एक एक करके हल्का हाथों से पलट लेंगे। तो आप देख सकते हो कहीं से भी आपको बबल्स नज़र नहीं आएगी, बिल्कुल भी बबल्स नहीं है फ्रेंड्स। इसी तरीके से दोनों साइड से हम ब्राउन होने तक कचौरियों को फ्राई करेंगे। एक बैच फ्राई होने के लिए आठ से दस मिनट टाइम लगता है। पेशेंस रख के हमें इसे फ्राई करना होगा। एक साथ में आप बहुत सारा कचौरी डालकर फ्राई कर सकते हैं। एक ही बैच में आप बहुत सारा कचौरी को फ्राई कर सकते हैं। जितना हम धीमे आंच में इसे फ्राई करेंगे उतना ही हमारा कचौरी जो है खास्ता बनेगा। ध्यान रखिए जलना नहीं चाहिए, बहुत ज़्यादा भी हमें इसका कलर चेंज नहीं करना है। जैसे हल्का ब्राउन होगा तो इस तरीके से हम सारे कचौरियों को निकाल लेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हो फ्रेंड्स, एक भी कचौरी फटा नहीं है, क्रैक नहीं हुआ है, बीच में से कहीं से भी स्टफिंग नहीं निकला है, तेल बिल्कुल क्लीन है। तो इसी तरीके से हमने कचौरियों को निकाल लिया है और आपको मैं सब करके दिखा रही हूँ। तो मिर्च को भी मैंने पहले से यहाँ पे फ्राई करके रखा था। यहाँ पर गर्मा गर्म मिर्च भी ले लीजिए और ये देखिए इसको अंदर का स्टफिंग देखिए, वाह एकदम परफेक्ट है। आपको देखने से समझ में आ रहा है कितना खास्ता है, वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। इस तरीके से हम तोड़ेंगे ना तो ये देखिए इतना खास्ता बना हुआ हमारा कचौरी है। फ्रेंड्स ये कचौरी की रेसिपी आप सबको कैसा लगा? आशा करती हूँ बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, लाइक करें, कमेंट करें। Thank you friends, bye bye.